किसी लॉन्ड्री के बिजनेस की किस तरीके से marketing करी जाए। देखिए तीन स्टेप स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ। सबसे पहले लोकल एसईओ के ऊपर काम करो। लोकल एसईओ का मतलब गूगल माई बिजनेस के ऊपर रजिस्टर करना है, ऑप्टिमाइज करना है। और जिनको नहीं पता लोकल एसईओ क्या होता है, गूगल पर सर्च मारो लॉन्ड्री नियर मी, आपको बहुत सारे रिजल्ट दिखाई देते हैं। वो कब दिखाई देते हैं? जब आप गूगल माई बिजनेस के ऊपर रजिस्टर करते हो अपने बिजनेस को। तो अपने बिजनेस को वहाँ पर रजिस्टर करो, वहाँ पर अपनी सारी की सारी ढंग से डिटेल मारो। और बहुत सारे लोग जो लॉन्ड्री शॉन्ड्री टाइप की चीज़ें होती है वो आसपास ही सर्च मारना पसंद करते हैं। देखिए सिंपल सी बात, अगर आप ऑफलाइन marketing कर रहे हो, पर्चे बंटवा रहे हो, जो आजकल रिक्शे के ऊपर अनाउंसमेंट करते हुए जाते हैं वो करा रहे हो, वो तो वेरी गुड है, वो तो करना ही है। साथ में हमको उन ऑडियंस को भी देखना है जो कि सर्च मार के आती है। तो लोकल एसईओ करना है, वन टाइम कॉस्ट होती है, मतलब वन टाइम कॉस्ट क्या मतलब आपको एक बार ही रजिस्टर करना है, उसके बाद कुछ नहीं करना। जो भी आपका कस्टमर आ रहा है उसको कह सकते हो कि आप गूगल पर रिव्यू दो, आपको किस तरीके का लगा, हम आपको कुछ एडिशनल डिस्काउंट देंगे अगली परचेज के ऊपर। तो अगली परचेज के चक्कर में दोबारा भी आपके पास आएगा। अगली चीज़ मैं कहूँगा लोकल एड्स भी चला सकते हो आप। अभी जो हम बात कर रहे हैं पर्चे बंटवाने की, प्रचार करने की, वो क्या कर रहे हैं हम, वो ऑफलाइन कर रहे हैं। इसी को हम चाहे तो ऑनलाइन भी कर सकते हैं। हम फेसबुक पे, सोशल मीडिया के ऊपर ऐड चलाएंगे और बताएंगे कि भाई हमारी लॉन्ड्री का नाम ये है, हम आपके घर के पास में ही है, अपने घर के पुराने कपड़ों को लॉन्ड्री करवा लो हमसे, कॉन्टैक्ट ना हो, कॉल ना हो या फिर कुछ भी, फ्री होम डिलीवरी, घर से पिकअप करते हैं हम, ये फलाना ढमकाना, इस टाइप की चीज़ों के ऊपर अगर आप हाईलाइट करोगे तो कस्टमर आपकी तरफ खींचा चला जाएगा। साथ में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो क्या है, आपको अपने पुराने कस्टमर्स को भी रीटारगेट करते रहना है। रीटारगेट मतलब उनके टच में बने रहना है। उनको दिवाली विश कर दो, उनको होली विश कर दो, उनको न्यू ईयर विश कर दो। और जैसे शादियों का सीज़न आता है उस टाइम पे आप उनको कुछ ऑफर्स के मैसेज भेज सकते हो कि अब ऑफर चल रहा है, अपने पुराने कपड़ों को ये करवा लो, वो करवा लो। सर्दियाँ आनी शुरू हो रही है तो आप कह सकते हो कि अपने पुराने कोट्स को लॉन्ड्री करवा लो। सर्दियाँ जाने लगी है तो फिर से आप उनको मैसेज भेज सकते हो कि अगर हमने ऐसा देखा है कि अगर लोग लॉन्ड्री करवा के अपने कपड़ों को प्रिजर्व करके रखते हैं तो अगले सीज़न तक उनके कपड़े ज़्यादा चलते हैं। कुछ भी ऐसी बातें आपको ज़्यादा बेटर पता होगा आप किस तरीके की बातें इन चीज़ों के अंदर marketing मैसेज में डाल सकते हो, वो डालो। बस marketing करनी बहुत आसान है, बस कंडीशन ये है आपका प्रोडक्ट अच्छा होना चाहिए, तभी कस्टमर रिपीट आएगा, तभी सब कुछ चलेगा। प्रोडक्ट अच्छा नहीं होगा, अच्छे तरीके से लॉन्ड्री नहीं करोगे तो फिर तो दिक्कतें हैं।